हेलो एवरीवन, आज हम बात कर रहे हैं Class7 MATHEMATICS की ex.3.3 की। ex.3.3 में फर्स्ट क्वेश्चन हमने पहले ही सॉल्व कर लिया है, तो आज हम सॉल्व कर रहे हैं ex.3.3 के क्वेश्चन नंबर सेकंड को। तो क्या है क्वेश्चन नंबर सेकंड, चलिए हम क्वेश्चन को देख लेते हैं। रीड द बार ग्राफ, यानी हमें इस बार ग्राफ को रीड करना है और show the number of books sold by a book store during 5 consecutive years and answer the following questions. यानी पहले हम इस बार ग्राफ को अच्छे से रीड कर लेंगे। इस बार ग्राफ में क्या बता रखा है, देखिए आप, एक तरफ तो ईयर बता रखे हैं और दूसरी तरफ इसमें क्या बता रखे हैं, नंबर ऑफ बुक्स बता रखी है। ठीक है, ईयर 1989 जैसे यहाँ पर बता रखा है, तो इस ईयर में कितनी बुक्स सोल्ड की गई है वो हमें पता करना है। तो हम इस ग्राफ को देखकर पता कर सकते हैं कि इन ईयर्स में कितनी बुक्स सोल्ड की गई है। तो 1989 में कितनी बुक्स सोल्ड की गई है, देखिए आप, 100 और 200 के बीच में है और आधे से क्या है ऊपर है, यानी इसमें 180 बुक्स सोल्ड की गई है। 1990 में कितनी बुक्स सोल्ड की गई है, तो 475, ठीक है। और 1991 में कितनी बुक्स सोल्ड की गई है, तो इसमें बुक्स सोल्ड की गई है 300। नेक्स्ट है 1992 में कितनी बुक्स सोल्ड की गई है, तो इसमें 225 बुक्स सोल्ड की गई है। और 1993 में जो बुक्स सोल्ड की गई है उसका जो नंबर है वो है 600। ठीक है, तो हमें ये क्लियर पता चल गया है कि इन इन ईयर्स में इतनी इतनी बुक्स सोल्ड की गई है। अब हमें जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उनका हम आंसर दे देते हैं। क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है about how many books were sold in 1989, 1990 and 1992। अब 1989 में कितनी बुक्स सोल्ड की गई है, तो मैंने आपको यहाँ पर पहले ही बता दिया है, 1989 में 180 बुक्स सोल्ड की गई है। और 1990 में कितनी बुक्स सोल्ड की गई है, तो इसमें 475 बुक्स सोल्ड की गई है। और थर्ड इसने पूछा है 1992 में, तो 1992 में बुक्स जो सोल्ड की गई है वो है 225। ठीक है, इसके आंसर देख लीजिए आप। 1989 में जो बुक्स सोल्ड की गई है वो है 180, फिर 1990 में 475 और 1992 में 225। सिमिलरली अगर अब हम सेकंड क्वेश्चन भी देखते हैं, क्या है सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन है in which year were about 475 books sold, यानी ऐसा कौन सा ईयर है जिसमें 475 बुक्स सोल्ड की गई है और अबाउट 225 बुक्स सोल्ड, यानी 225 बुक्स सोल्ड की गई है, उस ईयर के बारे में भी हमें बताना है। तो आप देखिए 475 जो बुक्स सोल्ड की गई थी वो किस ईयर में से, अ, सोल्ड की गई थी, वो जो ईयर था वो है 1990, ठीक है। और 225 बुक्स किस ईयर में सोल्ड की गई है, तो 225 बुक्स 1992 में सोल्ड की गई है, ठीक है। इसका भी आंसर हम देख लेते हैं। 1990 में 475 बुक्स सोल्ड की गई, 1992 में 225 बुक्स सोल्ड की गई। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसी का, in which year were fewer than 250 books sold, यानी ऐसा कौन सा ईयर है जिसमें 250 बुक्स से भी कम बुक्स सोल्ड की गई है। तो इसका आंसर आप देखिए, ऐसा जो ईयर है वो 1989 है और 1992 है, जिसमें 250 बुक्स से भी कम बुक्स सोल्ड की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, can you explain how you would estimate the books sold in 1989। Question में हमें पूछा गया है कि आप कैसे बता सकते हैं कि 1989 में कितनी बुक्स सोल्ड की गई है। तो हम इसको कैसे बता सकते हैं, हम तो सिर्फ इस ग्राफ को रीड करके ही बता सकते हैं। और 1989 में कितनी बुक्स सोल्ड की गई है, तो 89 में कितनी बुक्स सोल्ड की गई है, 180 बुक्स सोल्ड की गई है। तो देखिए इसका answer, by reading the graph we calculate that 180 books were sold in 1989। So students, ये था क्वेश्चन नंबर सेकंड। उम्मीद है आपको ये जो क्वेश्चन है वो समझ में आ गया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक शेयर कीजिए और इस पर कमेंट ज़रूर लिखिए।